Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS education. आज 9 जुलाई 2022 की डेट में ignou के चार बड़े अपडेट हैं। सबसे पहला अपडेट की बात करें तो ignou ने ऑफिशियल आंसर की जारी कर दी है, जो बीएड एंट्रेंस एग्जामिनेशन आपका 8 मई 2022 को कंडक्ट किया गया था, उसकी ऑफिशियल आंसर की, जिससे कि आपके मार्क्स इवेल्युएट किए गए हैं, एग्जाम की आंसर शीट इवेल्युएट की गई है, वो आपकी जारी कर दी है। ऑफिशियल आंसर की आपके सामने है। तो सेकेंड अपडेट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि ignou ने पहले भी मैं बता चुका हूं कि assignment, project report, field work etcetera जो सबमिशन है जून 2022 टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए, उसकी लास्ट डेट को आपको एक्सटेंड करके 20 जुलाई 2022 तक कर दिया है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। थर्ड अपडेट की बात करें तो आप देख सकते हैं ऑनलाइन सबमिशन एग्जामिनेशन फॉर्म का open distance learning mode programme के लिए समाप्त हो चुका है। ignou ने ऑफिशियल नोटिफाई किया 8 जुलाई 2022 को शाम को कि आपकी जो एग्जामिनेशन फॉर्म की लास्ट डेट है वो ओवर हो चुकी है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो MA psychology project course है आपका, उसमें बड़ा चेंज किया गया है, यानी कि जुलाई 2021 सेशन ऑनवर्ड्स जो भी एमए साइकोलॉजी कोर्स में एडमिशन लिए हैं, MAPC जिसे ignou में कहते हैं, उसकी इवेल्युएशन मेथडोलॉजी और प्रोजेक्ट कोर्सेज में बड़ा चेंज किया गया है। क्लियरली लिखा है कि आप या तो प्रोजेक्ट कोर्स ले सकते हैं या फिर आप MPC 16, 26, 36 में से अकॉर्डिंगली अपने स्पेशलाइजेशन के हिसाब से कोई कोर्स ले सकते हैं, और या फिर थ्योरी अप्लाइड पॉजिटिव साइकोलॉजी में कोई भी ले सकते हैं। लेकिन आपको ये याद रखना कि अगर आप थ्योरी कोर्स लेते हैं तो आपको जो मार्क्स आएंगे आपको 40% मार्क्स असाइनमेंट में स्कोर करने हैं, 40% ही आपको टर्म एंड एग्जामिनेशन में अलग से स्कोर करने पास करने के लिए। इसके अलावा जो एड ऑन रहेगा 30% वेटेज रहेगा असाइनमेंट के मार्क्स का और 70% वेटेज आपका रहेगा एग्जामिनेशन के मार्क्स का। और इसके अलावा देख सकते हैं MPCL 007 जो लैब है आपको 40% separately internal and external evaluation दोनों में अलग अलग से सिक्योर करने हैं। जो 40% अलग अलग से वाइवा और जो डिजर्टेशन है उन सब में भी आपका क्लियरली मेंशन किया गया है कोर्स वाइज वाइवा में और इंटरनल एक्सटर्नल इवेल्युएशन जो भी इसमें अलग अलग से 40% मार्क्स आपको स्कोर करने पास होने के लिए। ये आपका school of social sciences IGNOU New Delhi के द्वारा डिसिप्लिन ऑफ साइकोलॉजी के द्वारा 7 जुलाई 2022 को ऑफिशियली इश्यू किया गया है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो ये थे आज के बड़े अपडेट। जो भी स्टूडेंट्स हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं, AIS EDUCATIONS YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंच सकें, और इस वीडियो को मैक्सिमम स्टूडेंट्स तक शेयर करें ताकि हम अच्छे कंटेंट आपके लिए क्लासेस के भी बाद में लेकर के आ सकें।